उत्तर प्रदेश के कानपुर में पिछले हफ्ते आठ पुलिसकर्मियों को घेर कर बेरहमी से हत्या करने के आरोपी कुख्यात गैंगस्टर Vikas Dubey को Ujjain में गिरफ्तार कर लिया गया है। Vikas Dubey उज्जैन के Mahakal में दर्शन के लिए गया था, तभी वहां के गार्ड ने पहचाना, जिसके बाद वहां की पुलिस एक्शन में आई और उसे वहीं धर लिया। कानपुर के चौबेपुर में घटना को अंजाम देकर फरार Vikas Dubey पहले दिल्ली एनसीआर पहुंचा, लेकिन पुलिस की जबरदस्त दबिश के बाद वह मध्य प्रदेश के उज्जैन पहुंचा, जहां उसे MP पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। बताया जा रहा है कि 9 जुलाई गुरुवार सुबह 8 बजे Mahakal मंदिर परिसर पहुंचा। वहां प्रसाद की एक दुकान पर पहुंचा। दुकानदार को शक हुआ, उसने मंदिर सिक्योरिटी को बताया। जब पूजा करके वो बाहर निकला तो सिक्योरिटी वाले उसे लेकर आए। आईडी दिखाने को कहा जो किसी और के नाम से बनी थी। जब सिक्योरिटी ने ज्यादा पूछा तो मारपीट करने लगा। थाने लेकर आए तो उसने कबूल कर लिया। उज्जैन पुलिस अभी उससे पूछताछ कर रही है। यूपी पुलिस को इसकी जानकारी दे दी गई है। हालांकि उसकी गिरफ्तारी कैसे हुई इसको लेकर मध्य प्रदेश पुलिस की ओर से कोई पुख्ता जानकारी नहीं दी गई, लेकिन उसकी गिरफ्तारी की पुष्टि की गई है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।